हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Dolosaid mr tablet के बारे में। ये जो टैबलेट है ये किन कंडीशन में use की जाती है, इसके क्या use, dose, क्या wrk, क्या side effects एंड क्या प्रिकॉशंस है, ये सारी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जो Dolosaid mr tablet है ये यूनिवेटिस मेडिकेयर लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर की गई है। इसकी आपको एक स्ट्रिप में टेन टैबलेट्स मिल जाएंगी, जिनका जो प्राइस है जी आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से एट्टी टू रुपीज़ में मिलेंगी। और दोस्तों इसमें कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें aceclofenac, paracetamol एंड chlorzoxazone पाए गए हैं, जो थ्री मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से बनी है। फर्स्टली दोस्तों इसमें जो aceclofenac है वो हंड्रेड एम जी और सेकंड Paracetamol वो three hundred twenty five M G और थर्ड इसमें chlorzoxazone वो टू हंड्रेड फिफ्टी एम जी इसमें ऐड किया गया है। फर्स्टली हम दोस्तों जानते हैं इसमें जो कॉम्पोजिशन पाए गए हैं उनका क्या wrk है, वो कैसे wrk करते हैं। इसमें जो aceclofenac है वो non steroidal anti inflammatory drug है और सेकंड Paracetamol जे एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक मेडिसिन है। ये दोनों दोस्तों बॉडी में अगर हमारे पेन हो रही है, दर्द हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो गई है या फिर पेन और इन्फ्लामेशन के साथ पेशेंट को फीवर और बुखार हो रहा है तो उस कंडीशन में ये बहुत ही अच्छा wrk करते हैं दोनों। और थर्ड इसमें जो chlorzoxazone है ये muscle relaxant medicine है जो कि मसल्स को रिलैक्स करने में हेल्प करती है। और सेकंड दोस्तों इनके ब्रांड नेम की बात करें तो जी आपको मार्केट में अलग अलग ब्रांड नेम में मिल जाएंगी, जैसे Aceclofenac M R, Dolokind M R, Dolostat M R या फिर सीटाजॉक्स ए जो कि मिल जाएगी। इसके मार्केट में जो ब्रांड नेम है वो अलग मिलेंगे, बट इसमें जो कॉम्पोजिशन कंटेन पाया गया है वो सेम ही रहेगा। आप किसी भी ब्रांड की जो मेडिसिन है ये ले सकते हैं। अब जान लेते हैं इनके यूजेस के बारे में। ये जो टैबलेट है ये किन कंडीशन में use कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपकी बॉडी में किसी भी तरह का दर्द हो रहा है, दर्द के साथ बुखार है या फिर मांसपेशियों में दर्द, उनमें जकड़न या फिर खिंचाव जैसा फील हो रहा है तो उन कंडीशन में ये जो टैबलेट है ये बहुत ही अच्छा wrk करती है। और अगर पेशेंट को ओस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस या फिर स्प्रेन, जॉइंट पेन या फिर बॉडी में पेन हो रही है तो उन कंडीशन में भी ये जो टैबलेट है वो ली जाती है। और अगर पेशेंट को स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम है, मीनिंग रीढ़ की हड्डी का दर्द हो रहा है, तो उसमें भी ये बहुत ही अच्छा wrk करती है। ओवरऑल दोस्तों अगर आपकी बॉडी में किसी भी तरह का दर्द हो रहा है, मांसपेशियों में दर्द हो गया है, उनमें खिंचाव आ गया है, जॉइंट पेन हो रही है, तो उनमें आप इस टैबलेट का जो use है वो डॉक्टर की एडवाइस से कर सकते हैं।
और इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो अगर पेशेंट जो इसकी ओवरडोज लेता है तो उसको nausea, allergic reaction, skin rash, drowsiness, dizziness और इंसोम्निया की प्रॉब्लम हो सकती है। और दोस्तों इसकी dose की बात करें तो इस टैबलेट की जो dose है वो दिन में दो से तीन बार ली जाती है, वो भी डॉक्टर की एडवाइस से। और आप इसको अकॉर्डिंग टू कंडीशन, जब आपको जो प्रॉब्लम हो रही है तो उसके अकॉर्डिंग भी आप इस टैबलेट का use है वो कर सकते हैं। और इसकी प्रिकॉशंस की बात करें तो इस टैबलेट को आपने प्रेगनेंसी एंड जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर है वो डॉक्टर की एडवाइस से इसका use करें। और जिन पेशेंट को सीवियर हार्ट फेलियर की प्रॉब्लम है या फिर moderate to severe renal and hepatic impairment हो गई है तो उन कंडीशन में आप अपने डॉक्टर को प्रॉपर अपनी मेडिकल हिस्ट्री बताकर फिर इस टैबलेट का use करें। तो दोस्तों ये तो थी Dolosaid mr tablet के बारे में जानकारी। अगर मेरी वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, share और मेरे चैनल को subscribe कर देना और साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye, take care.